हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है, अगर आपके कंप्यूटर में कोई भी डिस्प्ले नहीं आ रहा, आपने अपने सीपीयू को ऑन किया बट जो डिस्प्ले है एकदम ब्लैंक है, एकदम ब्लैक हो रखा है, तो इस वीडियो में इसको रिजॉल्व करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, जैसे कि मैंने अपने सीपीयू को ऑन किया हुआ है, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, आप देख पा रहे होंगे कि सीपीयू ऑन है, इस पर लाइट भी जल रही है अगर आप देखें तो, और जो मेरा माउस है उस पर भी लाइट जल रही है, देख सकते हैं आप। बट जो डिस्प्ले है एकदम ब्लैक है, कोई भी डिस्प्ले नहीं बढ़ रहा। तो इसको आप कैसे फिक्स करेंगे, क्या-क्या इश्यूज इसमें हो सकते हैं। सबसे पहले आपने ये चेक करना है, जो वीजीए केबल जिसके थ्रू आपने अपने मॉनिटर और अपने सीपीयू को कनेक्ट किया हुआ है, पहले आपने वो वीजीए केबल चेक करनी है। और मेरे पास जो ये है ये मिनी पीसी है, ये भी पूरा एक कंप्यूटर ही है, बट जो इसका सीपीयू बहुत छोटा है। आपके केस में आपका सीपीयू बड़ा हो सकता है, बट दोनों में एक ही बात है, इसके उसके भी सारे कंपोनेंट सेम होते हैं जो इसमें लगे हुए हैं। मैं आपको दिखाऊंगा एक बार खोल के भी इसको। तो सबसे पहले आपने ये चेक करना है, जो ये वीजीए केबल होती है ना, जिसके थ्रू हम अपने मॉनिटर को, अपने सीपीयू को अपने मॉनिटर से कनेक्ट करते हैं, आपने सबसे पहले ये वीजीए केबल चेक करनी है। कई केसेस में देखा गया है कि वीजीए केबल ख़राब होने की वजह से या फिर ये सही से कनेक्ट नहीं होगी तो भी आपको यहाँ पे कोई भी आ, मतलब डिस्प्ले नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपने वीजीए केबल चेक करनी है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर जो रैम लगी होती है आपने रैम को चेक करना होगा। तो उसके लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले तो अपने सिस्टम को बंद कर लो, ठीक है, प्रेस एंड होल्ड करके इसको पूरा बंद करो। पहले बंद हो गया, देखिए यहाँ पे No Display आ गया, यहाँ लिख के आ गया, ये बंद हो चुका है, पावर इसकी बंद हो चुकी है। पावर निकालता हूँ मैं और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका। अगर मैं आपको दिखाऊं, पहले मैं सारे इसके वायर्स निकाल देता हूँ, कीबोर्ड माउस की वायर, और ये वो वीजीए केबल जो आपने चेक करनी है, इसको टाइट कर लेना, अगर मॉनिटर के एंड से भी टाइट कर लेना और सीपीयू के एंड से भी टाइट कर लेना, अगर इसमें कोई इशू होगा तो आपको पता चल जाएगा। दूसरा, अब मैं अगर अपने सीपीयू को खोलूँ, जो मेरा ये मॉनिटर, मैं आपको एक बार खोल के दिखा देता हूँ इसको। ये भी एज ये भी एक सीपीयू है, बट ये मिनी सीपीयू है। इस तरह से आप देख पाएंगे। देखिए ये इसकी हार्ड ड्राइव लगी हुई है, ठीक है, ये साटा केबल है, ये पावर केबल के थ्रू यहाँ से कनेक्ट हो रहा है, और इसमें भी ये हार्ड ड्राइव है, ये रैम लगी हुई है, ये इसका वाईफाई कार्ड लगा हुआ है, और सारे वही पोर्ट होते हैं जो आपके बड़े पीसी में होते हैं, बस ये मिनी पीसी है। अब आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपने वीजीए केबल चेक कर ली, उसके बाद आपने जो इसकी रैम लगी है ना, रैम को एक बार क्लीन करना है, क्योंकि अगर डिस्प्ले नहीं आ रहा तो सबसे पहला स्टेप होता है कि अपनी रैम चेक करो। अगर रैम भी सही है तो जो दूसरा इशू हो सकता है वो आपके मदरबोर्ड में हो सकता है, जिसको आप ठीक नहीं कर सकते, बट रैम को आप चेक कर सकते हो ईजिली। तो आपने सीपीयू को खोलना है, उसके बाद आपने अपनी रैम को बाहर निकालना है।
जैसे आप रैम को बाहर निकालेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ये जो रैम का स्लॉट है ना, सबसे पहले आपने रैम के स्लॉट को साफ करना है। तो उसके लिए आप कोई सा भी ब्रश आपके घर पे पड़ा हो, कोई सा भी ऐसा ब्रश पड़ा हो, तो उससे जो ये रैम का स्लॉट है ना, आपके केस में दो रैम के स्लॉट भी हो सकते हैं, मेरे केस में तो एक ही स्लॉट है, बट अगर, अगर आपके केस में दो स्लॉट है तो दोनों को आपने एक कोई सा भी ब्रश ले लो अपने घर में और उससे इसको साफ कर लेना आपने, ठीक है। पहले तो आपने रैम का स्लॉट साफ करना है। बहुत केसेस में क्या होता है कि रैम के स्लॉट में डस्ट होने की वजह से वो रैम को रीड नहीं कर पाता और उससे डिस्प्ले नहीं आता। तो पहले आपने ये रैम का स्लॉट साफ करना है और उसके बाद रैम को आपने इस पर वापस लगा के चेक करना है। अगर उसके बाद भी इशू आ रहा है तो दैट मीन्स कि स्लॉट सही है। और एक चीज़ और है, अगर आपके सीपीयू में दो रैम के स्लॉट है ना, तो आप क्या करना, जिस पे रैम ऑलरेडी यूज़ हो रही थी उस स्लॉट को यूज़ ना करके जो सेकंड स्लॉट है उसको उस पर एक बार चेक करना। कभी-कभी देखा गया है कि रैम का स्लॉट ख़राब होने की वजह से भी ये इशू आता है। तो अब अगर आपके सीपीयू में दो स्लॉट है रैम के तो दोनों पे आप रैम को लगा के चेक कर लेना। इसके बाद अगर स्लॉट सही है, उसके बाद आपने क्या करना, अपनी रैम को चेक करना है। अगर आपकी रैम में इस तरह से कार्बन, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक ब्लैक सा डस्ट सा हो रहा है, कार्बन हो रहा है, तो अगर आपकी रैम में यहाँ पे डस्ट या कार्बन होगा तो भी ये जो रैम है वर्क नहीं करेगी। तो इसको साफ करने के लिए आप क्या कर सकते हो, जो एक रबड़ आती है, रबड़ से आपने इसको रब करके, जो गोल्डन प्लेट्स है इस पर रब करके आपने जो भी अगर कार्बन या फिर डस्ट इसमें जमा हुआ है तो उसको एक रबड़ से आपने इसको साफ करना है। इसमें आपने किसी भी लिक्विड से इसको साफ नहीं करना, आपने सिर्फ एक रबड़ लेना है और उसको ऐसे जो गोल्डन प्लेट्स है इस पर रब करना है। यहाँ पे रब नहीं करना अपने ऊपर, सिर्फ जो गोल्डन प्लेट्स हैं अगर इन पे कार्बन जमा हुआ है ब्लैक कलर का तो इस रबड़ से आपने इसको क्लीन कर देना है और उसके बाद इसको वापस लगा के आप चेक करो, जो आपका इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। बट अगर इसके बाद भी इशू सॉल्व नहीं हो रहा, उस केस में आपको एक नई रैम परचेज करनी पड़ेगी अगर आपकी रैम ख़राब है। और रैम जब आप लोगे तो एक चीज़ का ध्यान रखना कि जिस कंपनी की रैम आप अभी यूज़ कर रहे हो, कोशिश करना कि उसी कंपनी का वही मॉडल की रैम आप परचेज़ करो। तो रैम को साफ़ करने से आपका जो इशू है मोस्टली सॉल्व हो, हो जाता है। तो आप ये ट्रबल शूटिंग मेथड अप्लाई कर सकते हैं। और जो फाइनल जो एक सेकंड प्रॉब्लम आ सकती है कि अगर आपकी रैम भी सही है, सब कुछ सही है, तो आपका मदरबोर्ड ख़राब हो सकता है। तो मदरबोर्ड को तो आप रिपेयर नहीं कर, आ, कर सकते, इसके लिए आपको उसको किसी शॉप में लेके जाना पड़ेगा। बट अगर आप रैम क्लीन करके या फिर रैम को रिप्लेस करके अपने सीपीयू में लगाओगे या फिर जो उसका स्लॉट है उसको चेंज करके आप इसको ऑन करने का कोशिश करोगे तो आपका सिस्टम जो है वो मोस्टली ठीक हो जाएगा, No Display का इशू जो है आपका सॉल्व हो जाएगा। तो ये कुछ मेथड आप अप्लाई कर सकते हैं।